नमस्कार and welcome to all of you in this lecture of GS University CIS campus. और आज जिस विषय को हम लेने जा रहे हैं उसका नाम है अक्षांश एवं देशांतर। अक्षांश एवं देशांतर क्या है ये? कुछ नहीं है, काल्पनिक रेखाएं हैं। दोनों की दोनों काल्पनिक रेखाएं हैं जो कि पृथ्वी पर कल्पना के स्थान के अनुसार खींची गई हैं। खींची क्यों गई हैं? पृथ्वी पर स्थान एवं समय ज्ञात करने के लिए। पृथ्वी पर दो प्रकार की काल्पनिक रेखाएं खींची गई हैं, अक्षांश एवं देशांतर। और उनकी जो उपयोगिता है वह इस संदर्भ में है कि पृथ्वी पर किसी न्यूनतम से न्यूनतम रिमोट एरिया तक के स्थान का पता लगाना एवं पृथ्वी पर समय ज्ञात करना, किस स्थान पर क्या समय वर्तमान के समयकाल के अनुसार हो रहा है। तो पृथ्वी पर किस स्थान को पता लगाना एवं देशों के अनुसार उनके स्थानों के अनुसार समय की गणना करने के लिए रेफरेंस पॉइंट, संदर्भ बिंदु के रूप में पृथ्वी पर यह काल्पनिक रेखाएं खींची गई हैं। इन काल्पनिक रेखाओं में जो अक्षांश है वह क्षैतिज रेखा है, हॉरिजॉन्टल। मैं आपको बता दूं कि एक ही टॉपिक के दोनों लैंग्वेज में आपको लेक्चर उपलब्ध होंगे और एक ही टॉपिक के दोनों लैंग्वेज में आपको नोट्स, रिटन नोट्स ऑनलाइन भी उपलब्ध होंगे और यह सब कुछ फ्री ऑफ कॉस्ट है। निःशुल्क सर्व शिक्षा अभियान के अंतर्गत जीएस यूनिवर्सिटी चैनल प्रारंभ किया गया है। अगला जो मेरा लेक्चर होगा वो इसी टॉपिक को लेकर कम्प्लीटली इंग्लिश लैंग्वेज में होगा। मैंने बाइलिंगुअल का खेल नहीं खेला है क्योंकि बच्चा ना हिंदी माध्यम को ठीक से समझ पाता है और ना ही फिर इंग्लिश माध्यम को ठीक से समझ पाता है। तो जो कॉन्सेप्चुलाइजेशन है, मस्तिष्क के अंदर जो इमेज आकृति उभरनी चाहिए वह भाषा की द्वैततावाद में नहीं उभर पाती है।
तो हम स्टार्ट करते हैं। डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मैंने इसका लिंक आप लोगों को प्रोवाइड करवा रखा है, जिसके माध्यम से आप उस पेज पर जाकर इस टॉपिक के नोट्स को डाउनलोड कर सकते हैं। अभी के लिए आपको आवश्यकता केवल इतनी सी है कि डायग्राम के माध्यम से जो हम इस टॉपिक को एक्सप्लेन करने वाले हैं उसमें कुछ स्पेसिफिक पॉइंट्स आएंगे जो आप अपनी सुविधा के अनुसार नोट कर सकते हैं। तो हमने अभी तक यह जाना कि पृथ्वी पर दो प्रकार की काल्पनिक रेखाएं खींची गई हैं, अक्षांश एवं देशांतर। अक्षांश जो है वह क्षैतिज रेखा है और देशांतर जो है वह एक ऊर्ध्वाधर रेखा है, वर्टिकल, अर्थात अक्षांश इस प्रकार से है और यह इस प्रकार से खड़ी रेखा है। देशांतर खड़ी रेखा है और अक्षांश बैठी हुई रेखा है। पहला पॉइंट। दूसरा पॉइंट, पृथ्वी पर पूर्ण चक्र बनाती है, अर्थात पूर्ण घेरा, कंप्लीट सर्किल। ऊर्ध्वाधर रेखा कैसी है? अर्ध चक्र, आधा घेरा। समझिए कैसे। ये मेरे हाथ में ग्लोब है और जब मैं अक्षांश रेखाओं की बात करूंगा तो अक्षांश रेखाएं पृथ्वी पर ऐसे ऐसे खींची गई हैं, जबकि ऊर्ध्वाधर रेखाएं पृथ्वी पर ऐसे खड़ी खींची गई हैं। ठीक है, तो अक्षांश रेखाएं ऊर्ध्व क्षैतिज स्तर पर खींचते हुए पृथ्वी पर एक पूर्ण सर्किल, कंप्लीट सर्किल, पूर्ण घेरा बनाती हैं, जबकि देशांतर रेखाएं पूर्ण घेरा न बनाकर आधा सर्किल, हाफ सर्किल, आधा घेरा बनाती हैं। अगर देशांतर रेखाएं भी अपने आप में पूर्ण घेरा बनाती तो देशांतर रेखा इधर से होती और फिर इधर को चली जाती। नहीं, देशांतर रेखाओं को आधे वृत्त में रखा गया है और जबकि अक्षांश रेखाओं को पूर्ण वृत्त में रखा गया है। तो इस प्रकार देशांतर रेखाएं पृथ्वी पर अर्धवृत्त सेमी सर्किल बनाती हैं। इंग्लिश में इसको बोलते हैं सेमी सर्किल, सेमी सर्किल। और क्षैतिज रेखाएं कंप्लीट सर्किल बनाती हैं। ठीक, तो बहुत बेसिक स्तर पे हमने जाना कि पृथ्वी पर स्थान एवं समय को ज्ञात करने के लिए कुछ काल्पनिक रेखाएं खींची गई हैं, क्योंकि वास्तव में पृथ्वी पर इस प्रकार की कोई भी रेखाएं नहीं मिलती हैं। तो पहली काल्पनिक रेखा नाम क्षैतिज, जो जो अक्षांश रेखा है वो क्षैतिज है, और दूसरी काल्पनिक रेखा का नाम देशांतर रेखा जो कि ऊर्ध्वाधर है। मैंने ऑलरेडी ये हाफ डायग्राम बना रखा है और जिसमें मैंने आपको अक्षांश रेखाएं दिखा रखी हैं।
तो मैंने आपको लास्ट लेक्चर में यह बताया था कि जो पृथ्वी है हमारी, उसकी आकृति भूआभ है, जियोइड बोलते हैं उसको। अर्थात पृथ्वी अपने आप में एक आदर्श गोल घेरा ना होकर, पृथ्वी अपने आप में एक आदर्श गोल घेरा ना होकर अपने ध्रुवों पर से कुछ चपटी है और बीच में से चौड़ी है, और इस प्रकार पृथ्वी की यह आकार उभर कर आता है जिसे हम भूआभ जियोइड कहते हैं। और मैंने आपको ये बताया था कि पृथ्वी का द्रव्यमान अधिक होने के कारण और उसकी घूर्णन गति 465 मीटर प्रति सेकंड अर्थात लगभग 500 मीटर प्रति सेकंड एक सेकंड में आधा किलोमीटर घूमने के कारण और अत्यधिक द्रव्यमान होने के कारण, मास होने के कारण पृथ्वी बीच में से थोड़ी चौड़ी हो गई है और अपने ध्रुवों पर से थोड़ी चपटी हो गई है। और उत्तर दिशा में स्थित ध्रुव को बोला गया उत्तरी ध्रुव और दक्षिण दिशा में स्थित ध्रुव को बोला गया दक्षिणी ध्रुव। इसको बताने का तात्पर्य इसलिए था कि उत्तर और दक्षिण के ठीक मध्य में, बिल्कुल मिडिल में एक क्षैतिज अक्षांश रेखा खींची गई जिसको बोला गया विषुवत रेखा, इंग्लिश में बोला गया इक्वेटर। इन दोनों अक्षांश रेखाओं का, इन दोनों अक्षांश से बिंदु का हमने संदर्भ लिया और उस संदर्भ के आधार पर पृथ्वी के ठीक मध्य में एक काल्पनिक क्षैतिज रेखा खींची गई जिसको बोला हमने विषुवत रेखा, और मान कितना दिया, शून्य डिग्री। विषुवत रेखा से उत्तर की ओर हमने एक एक डिग्री के अंतराल पर नब्बे अक्षांश रेखाएं खींची। विषुवत रेखा से उत्तर की ओर एक एक डिग्री के अंतराल पर हमने नब्बे अक्षांश रेखाएं खींची और विषुवत रेखा से दक्षिण दिशा की ओर भी एक एक डिग्री के अंतराल पर हमने नब्बे अक्षांश रेखाएं खींची। और इस प्रकार कुल अक्षांश रेखाओं की गणना हमारे पास आती है एक सौ इक्यासी। इसलिए जो एक सौ अस्सी पढ़ा रहे हैं या जो एक वन सेवेंटी नाइन बता रहे हैं उनको रीचेक करिएगा। पृथ्वी पर विशुद्ध रूप से अक्षांश रेखाओं की लंबाई, अक्षांश रेखाओं की संख्या एक सौ इक्यासी है, नब्बे उत्तरी गोलार्ध में, नब्बे दक्षिणी गोलार्ध में, और इसका मान शून्य डिग्री है। यह अपने आप में शून्य नहीं है, विषुवत रेखा का मान शून्य डिग्री रखा गया है, इसलिए इसकी संख्या भी एक आती है। तो नब्बे और नब्बे एक सौ अस्सी और प्लस एक एक सौ इक्यासी, ठीक।
नेक्स्ट क्वेश्चन इसी पे हमारा आधारित है, तो कुल अक्षांश रेखाओं की संख्या एक सौ इक्यासी, एक क्वेश्चन। अक्ष, कौन सी काल्पनिक रेखा क्षैतिज होती है? अक्षांश रेखा क्षैतिज होती है, दो क्वेश्चन। पृथ्वी पर अक्षांश रेखाओं का संख्या कितनी है? एक सौ इक्यासी। और सबसे लंबी पृथ्वी पर काल्पनिक रेखा कौन सी है? अक्षांश और देशांतर भी छोड़ दीजिए, पृथ्वी पर सबसे लंबी काल्पनिक रेखा कौन सी है? तो वह विषुवत रेखा आती है और इस विषुवत रेखा की लंबाई है चालीस हज़ार पिछहत्तर किलोमीटर। विषुवत रेखा की कुल लंबाई चालीस हज़ार पिछहत्तर किलोमीटर। पृथ्वी पर सबसे लंबी काल्पनिक रेखा कौन सी है? तो वह विषुवत रेखा है जिसकी लंबाई है चालीस हज़ार पिछहत्तर किलोमीटर। मान कितना है? शून्य डिग्री है। और इस विषुवत रेखा के आधार पर, चूँकि पृथ्वी के बीचों बीच में खींची गई है, मैं आपको रेड पॉइंट से इसको सर्कल करके दिखा रहा हूँ, यह वाली। और इस विषुवत रेखा के आधार पर पृथ्वी को दो आधे गोलार्धों में विभाजित किया गया। यह पूरा गोलार्ध पृथ्वी और फिर इसको दो आधे गोलार्धों में विभाजित करा गया। ऊपर का गोलार्ध कहलाया उत्तरी गोलार्ध, नीचे का गोलार्ध कहलाया दक्षिणी गोलार्ध। तो विषुवत रेखा पृथ्वी को पूर्ण रूप से दो आधे गोलार्धों में विभाजित करती है। अब सैद्धांतिक रूप से तो मुझे आपको नब्बे अक्षांश रेखा दिखानी चाहिए थी, लेकिन इतना स्पेस नहीं है, इसलिए मैंने रेफरेंस पॉइंट लेकर एक कंक्लूसिव फॉर्मेट के अंतर्गत आपको समझाने का प्रयास कराया। तो एक डिग्री उत्तर, पाँच डिग्री उत्तर, दस, बीस, चालीस, साठ, सत्तर, अस्सी, नब्बे। इसी प्रकार से पाँच डिग्री दक्षिण, दस डिग्री दक्षिण, पंद्रह, पैंतीस, साठ, सत्तर, पिचासी, नब्बे, एक एक डिग्री के अंतराल पर अक्षांश रेखाएं खींची गई हैं। दो अक्षांश रेखाओं के मध्य की दूरी एक सौ ग्यारह दशमलव दो किलोमीटर होती है, जिसको हमने सैद्धांतिक रूप से एक सौ ग्यारह किलोमीटर रखा। पृथ्वी पर दो प्रकार की काल्पनिक रेखाएं, अक्षांश और देशांतर, और इस समय अक्षांश रेखाओं को डिस्कस कर रहे हैं जो कि क्षैतिज स्तर पर खींची गई हैं, और नब्बे उत्तरी गोलार्ध में, नब्बे दक्षिणी गोलार्ध में एक एक डिग्री के अंतराल पर, क्योंकि पूरी पृथ्वी का मान तीन सौ साठ डिग्री है, क्योंकि ये पूर्ण वृत्त बनाती हैं, इसलिए नब्बे नब्बे खींची गई हैं। दो अक्षांश रेखाओं के मध्य की दूरी एक सौ ग्यारह किलोमीटर। पृथ्वी पर सबसे बड़ी काल, सबसे लंबी काल्पनिक रेखा विषुवत रेखा, और जिसकी लंबाई है चालीस हज़ार पचहत्तर किलोमीटर। इसी को पृथ्वी की विषुवतीय परिधि भी कहते हैं। विषुवतीय परिधि, पोल इक्वेटोरियल सर्कमफ्रेंस। और इसके आधार पर पृथ्वी को दो गोलार्ध में विभाजित किया जाता है, उत्तरी गोलार्ध, दक्षिणी गोलार्ध। एक एक डिग्री के अंतराल पर अक्षांश रेखाएं खींची गई हैं। दो अक्षांश रेखाओं के मध्य की दूरी 111.2 किलोमीटर सैद्धांतिक रूप से, और आदर्श रूप में हमने जो इसको लिया वो 111 किलोमीटर लिया। और इस प्रकार से प्रत्येक अक्षांश रेखा एक दूसरे से समानांतर दूरी पर स्थित है। प्रत्येक अक्षांश रेखा एक दूसरे से समानांतर दूरी पर स्थित है। और नेक्स्ट पॉइंट क्या कि विषुवत रेखा से, ध्यान दीजिएगा कि विषुवत रेखा से ध्रुवों की ओर चलने पर अक्षांश रेखा की लंबाई घटती है। वह कौन सी काल्पनिक रेखा है जिनकी लंबाई विषुवत रेखा से ध्रुव की ओर चलने पर घटती है? तो वह अक्षांश रेखाएं हैं, क्योंकि पृथ्वी अपने मध्य में से सर्वाधिक फूली हुई है और पृथ्वी गोलाकार में है, तो पृथ्वी की आकृति के कारण जब हम विषुवत रेखा से ध्रुव की ओर चलेंगे तो पृथ्वी की गोलाई कम होती चली आएगी और उसी गोलाई के अनुसार चूंकि विषुवत चूंकि अक्षांशीय रेखा पृथ्वी के चारों पूर्ण वृत्त बनाती हैं, इसलिए वृत्त की लंबाई भी छोटी होती चली आएगी और 90 डिग्री उत्तर अथवा 90 डिग्री दक्षिण पर आकर यह एक बिंदु के रूप में परिवर्तित हो जाती है, अर्थात ध्रुवों पर लंबाई शून्य किलोमीटर, मध्य में लंबाई चालीस हज़ार पचहत्तर किलोमीटर, ध्रुव पर लंबाई शून्य किलोमीटर। और जब हम पहुंचेंगे 60 डिग्री के अक्षांश पर तो 60 डिग्री के अक्षांश की जो लंबाई होगी वह होगी चालीस हज़ार पचहत्तर बटे दो किलोमीटर। नोट्स अवेलेबल हैं, रिटन नोट्स आपको मिल जाएंगे, इसे टेंशन न लीजिए, केवल समझने का प्रयास करिएगा। किसी प्रकार से भ्रम की स्थिति आपको रखने की आवश्यकता नहीं है। विषुवत रेखा से ध्रुव की ओर चलते हुए 60 डिग्री के अक्षांश पर पृथ्वी की विषुवतीय, पृथ्वी की अक्षांशीय 60 डिग्री अक्षांश उत्तर और 60 डिग्री अक्षांश दक्षिण रेखा की लंबाई विषुवतीय रेखा की ठीक आधी हो जाती है। यह भी इस बात को सिद्ध करता है कि पृथ्वी पूर्ण रूप से गोल नहीं है और वह भूआभ स्थिति में मिलती है, क्योंकि यदि पृथ्वी पूर्ण रूप से गोल होती, एक आदर्श गोलाकार आकृति में होती, तो 45 डिग्री पर इसकी लंबाई आधी हो जानी चाहिए थी, लेकिन यह लंबाई आधी होती है 60 डिग्री उत्तर और 60 डिग्री दक्षिण के अक्षांश पर जाकर।
तो अक्षांश रेखा है, क्षैतिज रेखा है, सबसे लंबी और मुख्य अक्षांश रेखा जिसे संदर्भ अक्षांश रेखा भी बोलते हैं वह विषुवत रेखा है, इसका मान शून्य है। और विषुवत रेखा से ध्रुव की ओर चलने पर अक्षांश रेखाओं की लंबाई घटती है और वह घटते घटते 60 डिग्री अक्षांश उत्तर और 60 डिग्री अक्षांश दक्षिण पर जाकर लंबाई विषुवत रेखा की ठीक आधी हो जाती है। विषुवत रेखा की जो लंबाई है उसे ही पृथ्वी की विषुवतीय परिधि भी कहते हैं। और अक्षांश रेखाओं की लंबाई ध्रुवों पर पहुंचकर शून्य किलोमीटर हो जाती है, क्योंकि यह अब एक बिंदु में परिवर्तित हो जाती है। अक्षांश रेखा जो सबसे बड़ी थी वह ध्रुवों पर जाकर केवल एक बिंदु टिप में परिवर्तित हो जाती है। दो अक्षांश रेखाओं के मध्य की दूरी 111 किलोमीटर, ठीक है। अब हम एक एग्जाम्पल लेते हैं, मुरादाबाद। मैं मुरादाबाद से लाइव देता हूँ आपको चैनल टेलीकास्ट, और दिल्ली। तो मुरादाबाद यदि शून्य किलोमीटर का हम रेफरेंस पॉइंट ले लें तो मुरादाबाद से दिल्ली एक सौ पैंसठ किलोमीटर है बाई रोड, ठीक है। अब मैं इसको बाई एयर कैलकुलेट करता हूँ और मुझे पता लगा, मैंने माना कि बाई एयर जब मैंने दिल्ली से मुरादाबाद की दूरी को कैलकुलेट करा तो यह 111 किलोमीटर आई। यानी कि यदि एक अक्षांश मुरादाबाद से निकल रहा है तो फिर दूसरा अक्षांश दिल्ली के ऊपर से निकलेगा। इस बीच में कोई भी अक्षांश रेखा हमको नहीं मिल रही है। लेकिन हमें क्या करना है, इन रेखाओं की उपयोगिता ही इस बात पे सिद्ध होती है कि किसी स्थान का और समय का पता लगाना है। अभी हम केवल स्थान को देखते हैं, तो स्थान का समय, स्थान का पता लगाने के लिए 111 किलोमीटर का डिस्टेंस तो बहुत अधिक है। तो अब कैसे करें, तो क्या हुआ, यह जो 111 किलोमीटर का डिस्टेंस था, अब मैं इसको थोड़ा सेपरेट करके दिखाता हूँ आपको। तो मैंने माना कि यह ज़ीरो डिग्री की विषुवत रेखा है और यह एक डिग्री उत्तर का अक्षांश है और इनके बीच की जो दूरी है वह 111 किलोमीटर है। तो हुआ क्या, इस 111 किलोमीटर को पुनः 60 बार विभाजित किया गया। 111 किलोमीटर को पुनः 60 बार विभाजित किया गया और एक विभाजन को बोला गया मिनट। समय वाला, उसी का नोमेनक्लेचर नामांकन यहाँ पर कर दिया गया है। तो प्रत्येक अक्षांश के मध्य की दूरी को पुनः 60 भागों में विभाजित करा गया और एक भाग को बोलते हैं मिनट। तो मिनट आ गया ये। हमने इसको थोड़ा जूम आउट कर दिया और बड़ा कर दिया तो मिनट मान लिया ये आ गया ये। तो अब 111 को यदि हम 60 भागों में विभाजित करेंगे तब भी लगभग पौने दो किलोमीटर का डिस्टेंस आ जाएगा, पौने दो किलोमीटर से ऊपर के ही आएगा। तो बाई एयर अगर आप पौने दो किलोमीटर भी देखेंगे तो डिस्टेंस बहुत हो जाएगा। तो उसको पुनः 60 भागों में विभाजित करा गया और 60 बार विभाजन, और प्रत्येक भाग को बोला गया सेकंड, राइट। दो अक्षांशों के मध्य की दूरी 111 किलोमीटर, प्रत्येक अक्षांश को 60 भागों में विभाजित करा गया, प्रत्येक भाग को बोला गया मिनट, और फिर मिनट को भी पुनः 60 भागों में विभाजित करा गया और उसको बोला गया सेकंड। रिकैप करते हैं। अक्षांश रेखा विषुवतीय अक्षांश रेखा क्षैतिज रेखा, सबसे मुख्य अक्षांश रेखा विषुवत रेखा, इसके आधार पर उत्तरी गोलार्ध और दक्षिणी गोलार्ध विभाजित करे गए। उत्तरी गोलार्ध में 90 अक्षांश रेखा, दक्षिणी गोलार्ध में 90 अक्षांश रेखा, दो अक्षांश रेखाओं के मध्य की दूरी 111 किलोमीटर और उस दूरी को पुनः विभाजित करा गया मिनट और सेकंड में। और इस प्रकार से हमको पता लग गया कि अब हमारे पास स्पेसिफिक स्पेस या वो इस निश्चित स्थान कहाँ पर हमको मिलेगा। आप कल्पना कर सकते हैं 111 किलोमीटर का 60 बार विभाजित करा गया तो लगभग पौने दो किलोमीटर का डिस्टेंस आता है। पौने दो किलोमीटर को फिर से 60 बार विभाजित करेंगे तो अब हम नियर बाई एरिया को कैच कर लेंगे। अब ध्यान से देखिएगा बहुत, यहीं पर एक ट्विस्ट है, ठीक है। ये शून्य डिग्री की अक्षांश रेखा और हमने कल्पना करके ये एक डिग्री की अक्षांश रेखा उत्तर की मान ली और हमने इसको पुनः विभाजित करा साठ बार, फिर इसको पुनः विभाजित करा साठ बार। तो मैं मान रहा हूँ कि एक डॉट हमको ये मिल गया कि हमें इस वाले स्थान को पता करना था, ये वाला स्थान हमको मिल गया। लेकिन ये वाला स्थान हमको यहाँ मिला या यहाँ मिला, सारा खेल यहाँ बन जाएगा। यह वाला स्थान हमको यहाँ मिला या यहाँ मिला, यहाँ मिला या यहाँ मिला, यहाँ मिला या यहाँ मिला, कहाँ मिला, क्योंकि ये तो पूरी पृथ्वी पे अपना वृत्त बना रही है। तो अब यहीं से दूसरी काल्पनिक रेखाओं की गणना प्रारंभ हुई और उनको बोला गया देशांतर रेखा। तो एक और काल्पनिक रेखा खींची गई और उसको बोला गया देशांतर रेखा, और मुख्य देशांतर रेखा को बोला गया प्राइम मेरिडियन, प्रमुख याम्योत्तर या प्रमुख देशांतर रेखा, प्रमुख देशांतर या याम्योत्तर रेखा। और फिर इसके आधार पर पुनः देशांतर रेखाएं खींची गई।
राइट। और इस प्रकार से ग्रिड की रचना हम लोगों के सामने निकल कर आती है। तो प्रमुख देशांतर रेखा मान शून्य डिग्री, शून्य डिग्री, प्रमुख देशांतर रेखा मान शून्य डिग्री, और इस देशांतर रेखा के उत्तर में सॉरी, और इस देशांतर रेखा के पूर्वी दिशा में स्थित गोलार्ध को बोला गया पूर्वी गोलार्ध, ईस्टर्न हेमिस्फीयर, और पश्चिम में स्थित गोलार्ध को बोला गया पश्चिमी गोलार्ध, वेस्टर्न हेमिस्फीयर। मैंने एक पूरे लेक्चर में बता रखा है कि पृथ्वी पर कुल कितने गोलार्ध हैं, उन गोलार्धों की रचना या उन सेग्रीगेशन, विभाजन किस प्रकार से किया गया है, आप जाके उसको सर्च आउट करके और देख लीजिएगा। पूर्वी गोलार्ध और पश्चिमी गोलार्ध। अच्छा, ये गोलार्ध केवल यहाँ तक नहीं है, इसके पीछे भी है। उदाहरण के लिए देखिए, तो ये है प्राइम मेरिडियन ज़ीरो डिग्री और इसके ठीक पीछे 180 डिग्री की देशांतर रेखा, ठीक है, और इसके ठीक पीछे 180 डिग्री की देशांतर रेखा। तो आधा ये डिवाइड हो गया, आधा ये डिवाइड हो गया, इसको बोला गया पूर्वी गोलार्ध, इसको बोला गया पश्चिमी गोलार्ध। पूर्वी गोलार्ध में कितनी है देशांतर रेखा? 180, और पश्चिमी गोलार्ध में कितनी देशांतर रेखाएं? 180। और मैंने आपको बताया था कि देशांतर रेखाएं अर्धवृत्त बनाती हैं, पूर्ण वृत्त नहीं बनाती हैं, और उसका केवल और केवल एक कारण है कि हमने जो रेफरेंस पॉइंट लिया था, हमने अक्षांश रेखाएं देख ली, हमने देशांतर रेखाएं भी देख ली, तो हर देशांतर रेखा को मान दिया गया। सपोज करिए एक ही मान की देशांतर रेखा रहती तो ये इस रेफरेंस पॉइंट को यहाँ भी काटती, एक ही मान की देशांतर रेखा, और फिर वो जाके यहाँ भी काटती, तो फिर कन्फ्यूज़न हो जाता कि इधर फ्रंट वाला रेफरेंस पॉइंट है या बैक साइड वाला रेफरेंस पॉइंट है, इसलिए देशांतर रेखाओं को अर्धवृत्त में रखा गया। और पूर्वी गोलार्ध में इस प्रकार से 180 देशांतर बने, पश्चिमी गोलार्ध में 180 देशांतर बने, और इस प्रकार से कुल देशांतर रेखाओं की संख्या हमारे पास आई 360।
लेकिन यह ठीक गणना नहीं है, ठीक कैलकुलेशन नहीं है। जिस प्रकार से हमने विषुवत रेखा को गिना था एक डिग्री एक मान में, उसी प्रकार से हमें प्रधान देशांतर रेखा या याम्योत्तर रेखा को भी गिनना होगा। तो हमने यहाँ पर एक जोड़ दिया तो हमारे पास आ गई 361, लेकिन देशांतर रेखाओं की कुल संख्या 360 ही है, लेकिन गणना बताती कि 361 आनी चाहिए। तो इसमें पेच यह है कि दोनों गोलार्धों की, ये शून्य डिग्री देशांतर हो गया, दोनों गोलार्ध इसके ठीक पीछे जो 180 डिग्री का देशांतर है वो है रेखा दोनों गोलार्धों के लिए एक ही है, समान। उसे हम 180 डिग्री पूर्वी गोलार्ध भी बोलते हैं, उसी को हम 180 डिग्री पश्चिमी गोलार्ध भी बोलते हैं। इसलिए आपको किसी एक गोलार्ध में देशांतरों की संख्या को घटाकर 179 कैलकुलेट करना पड़ेगा, लिखना पड़ेगा। अब ठीक आता है मान एक प्लस एक सौ अस्सी और वन सेवेंटी नाइन। इस प्रकार से कुल देशांतर रेखाओं की संख्या आ जाती है हमारे पास 360। ठीक है, तो अक्षांश रेखाएं 180, देशांतर रेखाएं 360। अब देखिए दोनों की रेलिवेंसी क्या है। ये अक्षांश रेखाएं हमारे पास और हम इनको पूर्ण पूर्ण वृत्त मान रहे हैं। तो किसी एरोप्लेन को उड़ना है और उसको बताया गया कि आपको 15 डिग्री नॉर्थ पर जाना है। ये 20 डिग्री नॉर्थ है और ये 10 डिग्री नॉर्थ है। एरोप्लेन को लैंडिंग करनी है 15 डिग्री नॉर्थ पर, उसकी पहले कैलकुलेशन आई तो उसको बोला गया 15 डिग्री नॉर्थ। अब 15 डिग्री नॉर्थ तो पूरी पृथ्वी पर घूमेगा, 15 डिग्री नॉर्थ पूरी पृथ्वी पर घूमेगा। तब उसको बताया जाएगा कि आपको 15 डिग्री नॉर्थ और 15 डिग्री ईस्ट पर लैंड करना है। 15 डिग्री नॉर्थ, 15 डिग्री ईस्ट, ये जहाँ पर क्रॉस हो गए वहाँ पर आपको लैंड करना है। लेकिन ये डिस्टेंस भी बहुत बड़ा है। कैसे बड़ा है? हमने यहाँ पे देखा दोनों के बीच के मध्य की दूरी 111 किलोमीटर है। इसी प्रकार से विषुवत रेखा पर दो देशांतरों के मध्य की दूरी भी 111 किलोमीटर रखी गई है, लेकिन यह दूरी ध्रुवों की ओर बढ़ते हुए कम होती चली जाती है। देशांतर रेखाओं के मध्य की दूरी समान रहती है, लेकिन सॉरी अक्षांश रेखाओं के मध्य की दूरी समान रहती है ध्रुवों की ओर बढ़ते हुए, जबकि देशांतर रेखाओं के मध्य की दूरी ध्रुवों की ओर बढ़ते हुए कम होती चली जाती है और इस प्रकार से यह ध्रुवों पर जाकर शून्य किलोमीटर हो जाती है। इसलिए देशांतर रेखाओं को विषुवत मध्य की स्थिति के आधार पर भी पुनः मिनट, जैसे कि हमने अक्षांश रेखाओं को विभाजित करा गया था और फिर सेकंड में विभाजित किया गया है। तो अगर एरोप्लेन को कमांड दी गई 15 डिग्री 15 डिग्री 31 मिनट, इसको इससे दिखाते हैं वन डैश से, और 20 सेकंड, इसको डबल डैश से शो करते हैं, मिनट को सिंगल से, सेकंड को डबल से। तो कैलकुलेशन आई 15 degree 15 degree 31 minute 20 second north, और इसी प्रकार से कैलकुलेशन आई 15 degree 25 minutes and 35 second. जहाँ पर ये कैलिब्रेशन अपने आप में क्रॉस करेगी, इंटरसेक्ट करेगी, एक दूसरे को काटेगी, ठीक वहीं पर एयर स्ट्रिप है और आपको उस पर लैंड करना है। और इस प्रकार से उनमें यह कैलकुलेशन फीड करी जाती है। इसलिए आपने बोला होगा, कभी सुना भी होगा, जब एरोप्लेन वगैरह फ्लाई करते हैं, turn 15 degree north, turn 15 degree south, ऐसे करके उनको बोला जाता है, टर्न 20 डिग्री ईस्ट, तो उनको डायरेक्शन दी जाती है और वो उसी कैलकुलेशन पर उसको टर्न अराउंड करते हैं। एक एग्जाम्पल और ले लेते हैं कि भारत ने बालाकोट में एयर स्ट्राइक करी थी, तो उस एयर स्ट्राइक में जो जैगुआर प्लेन थे उनके अंदर ये जो कैलकुलेशन थी ये पूरी तरह से फीड कर दी गई थी और बताया गया था कि जाफराबाद के इस क्षेत्र में ठीक इस पॉइंट पर ये टेररिस्ट एक्टिविटी कैंप है, लॉन्चिंग पैड, और यहाँ पे जाके एयर स्ट्राइक करनी है। इसी कैलकुलेशन के कारण हमने दुश्मन देश को हानि पहुंचाई, लेकिन वहाँ की जो सामान्य जनता थी उसको हमने सेव कर दिया। अगर इसमें थोड़ी सी भी मिस्टेक हो जाती तो वो एयर स्ट्राइक का जो निशाना था वो गलत हो सकता था और वहाँ की आम जनता को भी इससे हानि हो जाती। तो हमने प्रतिरोध भी लिया और साथ-साथ वहाँ की जनता को सुरक्षित भी करा, केवल इस एल्गोरिदम के कारण, केवल इस कैलकुलेशन के कारण। एक रिकैप लेते हैं। तो देशांतर रेखाएं ऊर्ध्वाधर रेखाएं हैं, पृथ्वी पर अर्धवृत्त बनाती हैं, इनकी कुल संख्या 360 है। दोनों गोलार्धों में 180 डिग्री की मान की देशांतर रेखा है वह कॉमन है, इस कारण इनकी कुल संख्या निकलकर 360 आती है। अक्षांश रेखाएं 181 हैं। अब क्वेश्चन के रूप में इसको रिवाइज करते हैं। कौन सी काल्पनिक रेखाएं हैं जो विषुवत रेखा से ध्रुव की ओर बढ़ते हुए उनके बीच की दूरी कम होने लगती है, वह देशांतर रेखाएं हैं। और इसके साथ साथ वह काल्पनिक रेखा जिनके बीच की दूरी कम नहीं होती वह अक्षांशीय रेखाएं हैं। अक्षांश रेखा में सबसे लंबी या पृथ्वी पर सबसे लंबी काल्पनिक रेखा विषुवत रेखा है। इसके ठीक विपरीत सबसे छोटी काल्पनिक रेखा उत्तरी ध्रुव की अक्षांशीय या दक्षिणी ध्रुव की अक्षांशीय रेखा है। विषुवत रेखा पर देशांतर रेखाओं के मध्य की दूरी भी 111.2 किलोमीटर, जिसको हम आदर्श रूप में 111 किलोमीटर ले लेते हैं।
और विषुवत रेखा से ध्रुव की ओर बढ़ते हुए अक्षांश रेखाओं के मध्य की दूरी कम होने लगती है। यह दोनों रेखाएं जिस प्रकार से जिस एक बिंदु पर जाकर एक दूसरे को इंटरसेक्ट करती हैं, उसी आधार पर हम किसी स्थान का पता लगा सकते हैं। अर्थात किसी स्थान का पता लगाने के लिए हमें वहाँ का अक्षांशीय मान मिनट और सेकंड के साथ और देशांतरीय मान मिनट और सेकंड के साथ ज्ञात होना चाहिए। तो इस प्रकार से अक्षांश और देशांतर रेखाओं का पृथ्वी पर एक ग्रिड बनता है, जिसके आधार पर हम पृथ्वी पर स्थान और समय की गणना करते हैं। तो अभी हमने स्थान की गणना करी है और नेक्स्ट लेक्चर में हम लोग देखेंगे कि देशांतर रेखाओं के मान के आधार पर पृथ्वी पर समय की गणना किस प्रकार से करते हैं और इन्हीं के आधार पर पृथ्वी पर अलग-अलग टाइम जोन बने हैं। भारत ने भी अपना टाइम जोन इन्हीं देशांतर रेखाओं के आधार पर लिया है। तो अभी के लिए जय हिंद, वंदे भारत।